Good morning student. जैसा कि हम लोग कल फर्स्ट चैप्टर फर्स्ट लेसन को हम लोगों ने रीड किया था और काफ़ी अच्छे से हम लोगों ने वाटर्स फोर चैप्टर को कवर किया है, जिसमें काफ़ी अच्छा ये पोएम था, अपने माँ और बच्चे के बीच में था। और आज हम लोग कवर करने वाले हैं सेकंड लेसन, जिसका नाम है The shoemaker and the elves. उससे पहले हम लोग पिछली पिछले कक्षा में जो हम लोगों ने पढ़ा था, सबसे पहले उसके बारे में हम लोग डिस्कस हो जाते हैं। तो देखते हैं कि किस तरह से हम लोगों ने इस सभी क्वेश्चन आंसर्स को हम लोगों ने किया था, राइट। तो क्वेश्चन आंसर इसका जो एक्सरसाइज पोर्शन था, जिस तरह से ये दिया हुआ है यूज़ ऑफ वाटर, कुछ वर्ड्स मीनिंग थे यहाँ पे जो कल मैं समझाया था। I hope कि आप सभी लोग अपने अपने कॉपी में इसको कवर कर लिए होंगे, राइट। तो आइए कुछ वर्ड्स जो कि मैं यहाँ पे आपको जिस तरह से ये, ये जो दिया हुआ है complete the words map, right. तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वॉशिंग, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वॉशिंग लिखा हुआ है। जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वॉशिंग लिखा हुआ है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वॉशिंग। वॉशिंग मतलब क्या होता है, जैसे किसी भी चीज़ को हम लोग साफ़ करते हैं तो इसके लिए वॉशिंग आता है, राइट। तो वॉशिंग में हम लोग दो चीज़ बताना है कि क्या-क्या वॉश करते हैं। तो वॉशिंग में हम लोग बता सकते हैं कि जैसे हम लोग अपने हाथ को भी साफ़ करते हैं तो इसमें लिख सकते हैं हैंड लिख सकते हैं। इसमें क्या लिख सकते हैं, हैंड लिख सकते हैं हम लोग, हैंड, है ना। इस, इस सर्कल में क्या लिखेंगे, हैंड। और इस सर्कल में हम लोग क्या लिख सकते हैं, जैसे हम लोग लिख सकते हैं कि कार, है ना, कार को भी वॉश करते हैं हम लोग, राइट। अब ये इस वाले सर्कल में हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस सर्कल में हम लोग लिख सकते हैं मेकिंग। मेकिंग मतलब क्या होता है, बनाना, राइट। मेकिंग मतलब बनाना। बनाना मतलब क्या क्या बना सकते हैं हम लोग, चाय बना सकते हैं, राइट। हम लोग क्या बना सकते हैं, चाय बना सकते हैं, राइट। और क्या बना सकते हैं, इस सर्कल में क्या लिखेंगे फिर, इस सर्कल के लिए ये सर्कल में ये लिखेंगे टी। और इस सर्कल में और क्या बना सकते हैं, बनाते हैं हम लोग पानी से, कुक, फूड लिख सकते हैं, है ना, है ना, food, right, F double O D, F double O D, food, right. हम लोग क्या बनाते हैं, खाना बनाते हैं, राइट। अब फिर यहाँ से हम लोग देखेंगे कि इस सर्कल में हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो इस सर्कल में हम लोग लिख सकते हैं, जैसे कल के स्पेलिंग में आप लोग देखे होंगे रिंसिंग शब्द एक आया था, रिंसिंग वर्ड आया था, राइट। रिंसिंग that means होता है कि जिससे आप कि कोई चीज़ को वॉश करते हैं, है ना, वाटर से वॉश करते हैं। तो वाटर से क्या क्या वॉश करते हैं आप? अपने शर्ट को या फिर यूनिफॉर्म को, राइट। और बर्तन को भी तो वॉश करते हैं। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं शर्ट लिख सकते हैं, S H I R T, right. यहाँ पे I, right, I R T. इस वाले में क्या लिख सकते हैं आप? पॉट लिख सकते हैं, P O T, P O T लिख सकते हैं इस वाले सर्कल में, ये सर्कल में, राइट। अब अगले में, इस वाले में क्या लिख सकते हैं आप? इस वाले में क्या लिख सकते हैं? इस सर्कल में, इस सर्कल में आप लिख सकते हैं वाटर, वाटरिंग। वाटरिंग मतलब इस सर्कल में लिखना है watering, watering, W A T E R I N G, watering. Watering मतलब जैसे मैं कल बताया था, जैसे पौधों में पानी देना, किसी प्लांट में पानी देना, राइट। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वाटरिंग बोलते हैं। वाटरिंग that means यहाँ पे क्या हो गया, ये, ये इसमें इस वाले सर्कल में क्या, इस वाले सर्कल, इस वाले सर्कल में लिखेंगे वाटरिंग, डब्लू, थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो रहा है, W A T E R watering, R I N G, इस तरह से वाटरिंग लिखेंगे हम लोग। और इस वाले सर्कल में हम लोग लिखने वाले हैं क्या क्या, प्लांट, कोई भी प्लांट है उसको वाटरिंग करते हैं। यहाँ पे टोमेटो लिख सकते हो, पोटैटो लिख सकते हो, राइट। तो ये सब चीज़ें लिख सकते हो। तो ये पूरा कंप्लीट होता है हम लोग का ये एक्सरसाइज, राइट। फर्स्ट चैप्टर का ये कंप्लीट होता है। अब हम लोग सीधा चलते हैं सेकंड चैप्टर की तरफ, जो कि काफ़ी ही बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़बरदस्त कहानी है। मैं, मैंने भी इस स्टोरी को बचपन में पढ़ा था और आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे से इसको समझ पाएंगे। तो सबसे पहले इस चैप्टर का जो नाम है यहाँ पे ध्यान से देखो, chapter two the shoe maker. Chapter two क्या लिखा हुआ है? चैप्टर टू में क्या लिखा हुआ है? The the shoe maker and the elves, the shoe maker and the elves, right. तो शू मेकर that means क्या हो गया? शू मतलब होता है जूता और मेकर मतलब बनाने वाला, यानी कि जूता बनाने वाला, एंड मतलब और, the elves, elves मतलब क्या होता है? बौने आदमी, एल्व्स मतलब बौने, E L V E S, ये प्लुरल है एल्व का, एल्व मतलब बौना और ई एस लगा है that means कि ये दो लोग, दो लोग या दो से ज़्यादा की बातें कर रहा है, राइट। अब स्टोरी के अकॉर्डिंग देखेंगे कितने लोग हैं इसमें बौने आदमी, राइट। तो यहाँ पे कुछ छोटा एक डब्बे में दिया हुआ है ब्रैकेट के अंदर में कि most of you will know the story of sad wood cutter, sad wood cutter who has lost his axe who help him. मतलब ज़्यादातर आप लोगों ने ये स्टोरी ज़रूर ही सुना होगा, पढ़ा होगा सैड वुड कटर की। सैड वुड कटर मतलब लक, एक लकड़ी काटने वाले की, who had lost his axe, जो अपना एक्स मतलब क्या होता है, कुल्हाड़ी, जो अपना कुल्हाड़ी खो चुका होता है, तो हु हेल्प्ड हिम, कौन उसकी मदद करता है। आपसे सवाल है, जब आप बचपन में इस स्टोरी को पढ़े होंगे तो ये पूछा जा रहा है कि किसने मदद की थी उस समय, राइट। अब हम लोग देखने वाले हैं लाइन बाय लाइन यहाँ पे कि किस तरह से यहाँ पे दिया हुआ है। लिखा हुआ है कि once there was a very poor shoemaker, right. यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, once there were, once there were a very, once O N C E, right. यहाँ पे ध्यान से देखना है, मैं थोड़ा सा इसको, सॉरी, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से ये क्लियर हो सके, right. Yes, sorry, okay okay, now sorry, hmm, थोड़ा सा आप घबराए नहीं, सब ठीक हो जाएगा। थोड़ा सा सेटिंग की प्रॉब्लम है। हम्म, यहाँ पे देखो आप लोग क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, O N C E, once, once there was a very poor shoemaker, right, a poor shoemaker. मैं अभी अभी बताया शू मेकर मतलब जूता बनाने वाला, वंस मतलब एक, एक बार क्या होता है कि बहुत ही गरीब जूता बनाने वाला होता है, था, जूता बनाने वाला था, right. He and his wife lived in a little house on the edge of a wood, right. वो और उसकी पत्नी कहाँ रहते थे, एक लकड़ी के जो उनका एक छोटा सा घर था, राइट, उसी साइड पे वो रहते थे, right, edge of wood, right. अब आगे हम लोग देखने वाले हैं देयर वेयर नॉट, क्या लिखा हुआ है, there T H R E, there were not many people who would buy shoes from the shoemaker. बोल रहा है कि there were not many people, बहुत से लोग ऐसे थे जो उनके द्वारा बना हुआ शूज़ नहीं खरीदते थे। There were not many people who would buy shoes from the shoemaker. जो शू मेकर शूज़ बनाता था उसके जो शूज़ था वो बहुत से लोग नहीं खरीदते थे। इसका मतलब वो कहीं ना कहीं बेचने जाता होगा तो नहीं खरीद रहे हैं, राइट। अब आगे हम लोग देखने वाले हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखो, लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है यहाँ पे कि ईच, क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है आपका क्या, each day his store of leather become less and less, less and less. यहाँ से देखो ये क्या लिखा हुआ है, less and less. Less and less मतलब क्या हो गया ये आपका कि जो, अ, less and less that means क्या हो गया कि ईच डे, यानी कि धीरे धीरे, क्या कह रहा है कि ईच डे, क्या कह रहा है यहाँ पे, each day, each day his store of the leather become less and less. धीरे धीरे क्या हो रहा था, उसके पास जो लेदर था, यानी कि जो जूता किससे बनता है, लेदर से बनता है, राइट। तो जो लेदर था वो धीरे धीरे समाप्त हो रहा था, ख़त्म हो गया था। एंड लेस एंड लेस, धीरे धीरे कम होता चला गया। ही did not have, क्या लिखा हुआ है, he did not have money to buy more leather. उसके पास अब पैसे नहीं थे लेदर खरीदने के लिए, राइट। जूते बनाने के लिए लेदर की ज़रूरत पड़ती है और लेदर धीरे धीरे उसके पास कम हो गए थे और पैसे भी नहीं थे लेदर खरीदने के लिए, राइट। यहाँ पे लिखा हुआ है day by day the shoe maker and his wife grew poorer, यानी कि day by day, day by day that means क्या हो गया, day by day that means क्या हो गया, day by day that means हो गया कि दिन प्रतिदिन, राइट। हम लोग किस तरह से बोलते हैं कि, अ, दिन प्रतिदिन तुम, अ, मतलब तुम्हारा हाइट बढ़ रहा है, है ना, दिन प्रतिदिन तुम्हारी पढ़ाई अच्छी हो रही है। उसी तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है डे बाय डे, यानी कि दिन प्रतिदिन the shoe maker and his wife grew poorer. उसकी जो मिसेस थी, sorry, shoe maker and his wife, यानी कि शू मेकर और उसके जो मिसेस थी, उसकी पत्नी थी, वो ग्रू पुअरर, राइट, यानी कि ये दिन प्रतिदिन गरीब हो, हो, होते जा रहे थे। At last, at last there was leather for only one pair of shoes. क्या लिखा हुआ है, वन पेयर ऑफ शूज, यानी कि एट लास्ट यानी कि अंत में there was leather for only one pair, केवल एक जोड़ी शूज़ बनाने के लिए, यानी कि एक व्यक्ति पहन सकता था शूज़ को, उतना ही लेदर उसके पास बचा हुआ था, यानी कि एक जोड़ी शूज़ बनाने के लिए ही लेदर उसके पास बचा हुआ था। अब यहाँ पे कहानी देखते हैं कि आगे क्या होता है। नेक्स्ट आगे कह रहा है कि the shoemaker cut out the last pair of shoes, यानी कि शू मेकर ने क्या किया, वो लेदर को कट किया, right, last pair of shoes, यानी कि जो लास्ट पेयर ऑफ शूज़ बनाना था, लेदर उतना ही बचा था। तो शूज़ कैसे बनता है, वो लेदर को काटते हैं, फिर उसको डिज़ाइन देते हैं, उसको ढालते हैं, उनके पास सब चीज़ रहता है, लेकिन पहले लेदर को काटा जाता है, राइट। तो उसी तरह से लेदर जो था उस लेदर को काट करके, है ना, वो रखा, right. Last the shoe maker cut out the last pair of shoes, है ना, काट के रखा, राइट। अब आगे लिखा हुआ है ही सेड his wife, उसने अपने वाइफ से कहा, क्या लिखा हुआ है, he said to his wife, उसने अपने वाइफ से कहा, क्या कहा जी, क्या कहा, यहाँ पे लिखा हुआ है उसने अपने वाइफ से कहा, क्या कहा देखेंगे हम लोग। उसने अपने वाइफ से कहा, क्या कहा, क्या कहा, उसने अपने वाइफ से कहा, हम्म, उसने अपने वाइफ से कहा, क्या कहा, right, hmm, he said his wife tomorrow I will sew them. वो क्या हुआ होता है इस स्टोरी में कि the shoe maker cut out the last pair of shoes, यहाँ पे देखे थे हम, the shoe maker cut out last pair of shoes, वो अपने लास्ट पेयर ऑफ शूज़ यानी कि लेदर को काट के रखा। He said his wife, उसने अपने पत्नी से कहा, tomorrow I will sew them, मैं कल इसे सिलूँगा। अपने पत्नी से कहा कि आज मैं इसको काट के रख दे रहा हूँ इसके लेदर को, और मैं उस डिज़ाइन को काट के रख दे रहा हूँ और इसको मैं कल सिलूँगा, राइट। तो एक क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन मार्क लगाया है कि what, what are the problem that the shoe maker faced. ये क्वेश्चन पूछ रहा है हम लोगों से कि आपको क्या लगता है वो किस तरह का प्रॉब्लम फेस किया, राइट। नेक्स्ट मॉर्निंग, है ना, यहाँ पे लिखा हुआ है कि नेक्स्ट मॉर्निंग, क्या लिखा हुआ है, next morning the shoe maker got up and went into his shop. Next अगले सुबह वो शू मेकर उठा और कहाँ गया, अपने शॉप में गया। कहाँ गया वो, अपने शॉप में गया। He was surprised, क्या लिखा हुआ है, he was surprised at what he saw.
He was surprise at what he saw, वो what he saw, उसने वो जैसे ही दुकान में गया तो उसने वहाँ जाते के साथ पूरी तरह से क्या हो गया, वो सरप्राइज हो गया, मतलब कि चौंक गया कि ये क्या है, कुछ तो देखा होगा। जैसे ही अपने दुकान का, दुकान को खोला, ओपन किया तो वो देख के ही क्या हो गया, सरप्राइज हो गया। क्या हो गया, सरप्राइज होना मतलब कि चौंक जाना, राइट। देयर वॉज लिखा हुआ है कि there he saw a pair of shoes. क्या लिखा हुआ है, there he saw a pair of shoes, right. He had, क्या लिखा हुआ है, he had never seen a better pair of shoes. क्या लिखा हुआ है, he had never pair a, he had, क्या लिखा हुआ है, he had never seen a better pair of shoes. वो इससे पहले इतना अच्छा शूज़ नहीं देखा था। वो जैसे ही अपना शॉप ओपन करता है तो उसको जो लेदर वो काट के रखा था उसी लेदर का शूज़ बिल्कुल तैयार मिलता है। लेदर वो काट के गया था कि कल मैं आके सिलूँगा, लेकिन यहाँ पे जैसे ही वो कल मॉर्निंग में सुबह जाता है, अपना शॉप ओपन करता है, तो वहाँ पे उसको दिखता है कि किस तरीके से, अ, अपने आप ये बन चुका है। ले, अ, ये मैं तो कल केवल लेदर काट के गया था, लेकिन आज शूज़ कैसे बन गया, शूज़ बन के तैयार कैसे गए। He had never seen a better pair of shoes, वो इससे अच्छा शूज़ अभी तक नहीं देखा था, राइट। अब आगे क्वेश्चन, आगे, आगे जो, अ, स्टोरी है बोल रहा है कि the shoes were perfect, जो शूज़ था वो बहुत ही अच्छा था। The stitches were fine, stitches यानी कि जो सिलते हैं, यानी ज-, जब शूज़ हम लोग वो करते हैं, अ, देखे हो, शूज़ लेते हैं तो देखे हो, देखते हो आप लोग, आप अपने शूज़ में देखना सिलाई की हुई रहती है, है ना। तो उसी को स्टिच मतलब होता है सीलना, स्टिचेस मतलब क्या होता है, सीलना, है ना। वर्ड मीनिंग भी नोट करते जाना आप लोग, जिसको मैं बताते जा रहा हूँ। स्टिचेस मतलब होता है सिलना, वेयर फाइन। तो the stitches where fine यानी कि जो सिलाई हुई थी वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई थी। They were so very well made that they were sold at once, right. यहाँ पे लिखा हुआ है they were so very well made that they were sold at once. They were so very well made यानी, अ, मतलब वो, वो जो शूज़ था बहुत ही अच्छे से उसको क्या किया गया था, बनाया गया था। That they were sold at once, तो उसने उसको क्या किया कि उसको जाके बेचा, उसने उसको क्या किया, जाके मार्केट में बेचा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे ही पूछ रहा है कि हु, यानी कि कौन, सॉरी who कौन, do you think kept the shoes in the shop, आपको क्या लगता है कौन उसके दुकान में शूज़ रख, रखा या बनाया, आपको क्या लगता है? चलिए स्टोरी में देखते हैं कि कौन उसके शूज़ को बनाया और किसने, राइट, किसने रखा था शूज़ को, राइट। यहाँ पे देख सकते हैं आप इस पिक्चर में, राइट। अब हम, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ ताकि अंडरलाइन करने में काफ़ी अच्छा रहे और आप लोग को पढ़ने में भी अच्छा लगे, राइट। अब यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं कि द, यहाँ पे देखिए आप क्या लिखा हुआ है, the shoe maker went to the market, the shoe maker went to the market with the money. The shoe maker जो शूज़ वो बेचा, राइट, तो उसको कुछ पैसे मिले, उतना अच्छा शूज़ उसको बेचा उसने तो उसको पैसे मिले। अब वो पैसा लेके कहाँ गया, मार्केट के अंदर गया। ही बॉट, बॉट मतलब होता है खरीदना, he bought leather for two pair of shoes. उसने क्या, उसने क्या किया, उसने दो, दो जोड़ी, टू पेयर ऑफ शूज़, यानी कि दो जोड़ी क्या किया उसने, लेदर खरीदे। दो जोड़ी शूज़ के लिए उसने क्या किए, लेदर खरीदे। दो जोड़ी शूज़ के लिए उसने क्या किए, यहाँ पे लिखा हुआ है टू पेयर, क्या लिखा हुआ है, टू पेयर, राइट। यहाँ पे देखो टू पेयर्स लिखा हुआ है, है ना, यानी कि दो जोड़ी, यानी कि दो व्यक्तियों के लिए, है ना, व्यक्ति कैसा भी हो सकता है, दो, दो जोड़ी शूज़ के लिए उसने जो पैसा उससे अर्न किया शूज़ बेच के, एक जोड़ी शूज़ बेच के जो बहुत ही अच्छे से सिला हुआ था, राइट, उसको बेच के, तो अब इस, उस पैसे से इसने क्या खरीदा, लेदर खरीदा, राइट, क्योंकि लेदर इसके पास था नहीं। अब आगे क्या होता है, the shoe maker, the shoe maker cut out the, cut out the two pair of shoes, the shoe maker cut out the two pair of shoes, shoes and said to his wife. The shoe maker क्या किया कि cut out the two pair of shoes. अब जो लेदर लेके गया अपने शॉप में, उसको क्या किया कि ऐसे ही काट के, काट, काट दिया, सिला नहीं अभी, ऐसे डिजाइन काट दिया। उसके बाद वो अपनी मिसेस से कहा, क्या कहा, यहाँ पे देखिए दो छोटे-छोटे लाइन में यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए, ये देखिए यहाँ क्या बोला उसने कि tomorrow I will sew them, यानी कि आने वाले कल, यानी कि कल मैं इसको क्या करूँगा, सिलूँगा इसको, राइट। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है आपका, क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, Next day when the shoemaker, क्या लिखा हुआ है, next N E X T, next day, next day when the shoemaker, क्या लिखा हुआ है, when the shoemaker went into his shop he was, he was again surprised. क्या लिखा हुआ है, ही वॉज, क्या लिखा हुआ है, he was again surprised, right, he was again surprised, he was again surprised, right. यहाँ पे देखो आप क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि शू मेकर लिखा हुआ है क्या, shoemaker went into his shop he was again surprise to see two pair of shoes beautifully finished. जो शूज़ वो, जो लेदर वो काट के शूज़ के लिए गया था रात में, अपनी मिसेज को बोला कि कल मैं इसको क्या करूँगा, सिलूँगा, लेकिन अगली सुबह फिर से वो आता है तो वो दोनों जो लेदर काट के गया था वो फिर से शूज़ बना हुआ मिलता है। The shoes where, फिर से यहाँ पे लिखा हुआ है the shoes were very well made, है ना, शूज़ बहुत ही अच्छे तरीके से बने हुए थे, विथ वेरी फाइन स्टिचेस, बहुत ही अच्छी तरीके, तरीके से क्या किया हुआ था, उसको सिला गया था। He was surprise, वो बहुत ही सरप्राइज हुआ, राइट, खुश होता था। सरप्राइज मतलब आश्चर्य हो जाना, आश्चर्य में भी आदमी कभी-कभी खुश होता है कि ऐसा कैसे हो गया। He saw, showed them to his wife, right, he showed them to his wife, उसने अपने, अ, मिसेज को दिखाया। Who was also surprise to see, उसकी मिसेज यानी कि उसकी पत्नी जो थी, इसको देख के वो भी काफ़ी क्या हो गई, सरप्राइज हो गई, काफ़ी वो भी चौंक गई, है ना, काफ़ी कि ऐसे कैसे हो रहा है, हम लोग कल के लिए प्लान कर रहे हैं और ये अचानक से बना हुआ कैसे मिल रहा है, है ना, वही चीज़। तो यहाँ पे देखो आप लोग, यहाँ पे लिखा हुआ है कि with, with who was also surprise to see such, क्या लिखा हुआ है, such fine pair of shoes, क्या लिखा हुआ है, such fine pair of shoes she said, क्या कह रही है, she said, उस, उसकी पत्नी बोली कि बहुत ही अच्छे शूज़ हैं। लिखा हुआ है these shoes are very very tiny, क्या लिखा हुआ है, these shoes are very tiny, these shoes are very tiny and the stitches, sorry tiny नहीं है, फाइन है, थोड़ा सा मैं करेक्ट करूँगा यहाँ पे। हाँ, यहाँ पे क्या लिखा है, these shoes are very fine and the stitches are excellent, they will bring good money. बोल रही है कि these shoes are very fine, ये जो शूज़ है बहुत ही अच्छे हैं, इसकी सिलाई बहुत ही अच्छी हुई है, they will bring good money, इससे मुझे, इससे हम लोगों को बहुत ही अच्छा पैसा मिलेगा, राइट। इससे हमें क्या ब-, क्या उसकी मिसेज कह रही है, बहुत ही अच्छा पैसा मिलेगा, राइट। अगेन यहाँ पे हम लोग देखते हैं राइट। यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्या लिखा हुआ है, देखिए ध्यान से क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है The shoemaker, क्या लिखा हुआ है, The shoemaker, राइट, यानी कि The shoemaker, यानी कि क्या हुआ, The shoemaker that means क्या होता है, जूता बनाने वाला, राइट। जूता बनाने वाला ये जो व्यक्ति है, जूता बनाने वाला, यानी कि ये जो व्यक्ति है जूता बनाने वाला, राइट, और ये इसकी मिसेज है, राइट, यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, राइट। यहाँ पे लिखा हुआ है The shoemaker went to the market at once, यानी कि एक बार फिर से वो मार्केट में गए and sold the two pair of shoes for a good price, है ना, और वो जो दो शूज़ बने हुए थे उसको काफ़ी अच्छे प्राइस में बे-, बेच दिए उन्होंने। With the money he bought leather for four pair of shoes. उन्होंने क्या किया, जो पैसे अब उन्हें मिले वो जूते बेच करके, उससे उन्होंने फिर क्या ख़रीदा, लेदर खरीद लिया, right. He cut out the leather and said to his wife tomorrow I will, tomorrow I will sew them, right. तो फिर से वही, वही कहानी रिपीट हुआ। उसने फिर से अपनी मिसेज को बोला कि इसको मैं कल सिलूँगा, tomorrow I will sew them, right, tomorrow I will sew them, इसे मैं कल सिलूँगा। यानी कि वो दो पेयर ऑफ शूज़ बेच दिया, राइट, फिर मार्केट गया, लेदर ख़रीदा, फिर उससे चार, चार पेयर ऑफ, अ, लेदर को काटा, है ना। लेदर बस काट के रखता था, राइट, लेकिन शूज़ रातों रात अपने आप बन के तैयार होता था, राइट। तो अब इस बार, इस बार दोनों शूज़ बेच के चार जूतों के बराबर लेदर ख़रीदा। अब नेक्स्ट स्टोरी में देखते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है The shoemaker got up the next morning, right, अगली सुबह वो उठा and went to his shop, फिर से वो दु-, अपने दुकान गया। What did he find, what did he find, उसने क्या पाया, वंस अगेन, वंस अगेन, उसने दोबारा क्या लिखा हुआ है, once again he found that his, he found that his work had already been done, उसका जो कार्य है वो पहले से ही किया जा चुका है। यानी कि उसका जो जूता सिलने का वो कल पे बोलता था अपनी मिसेस को कि मैं कल इसे सिलूँगा, आज बस काट के रख दे रहा हूँ। फिर वो सुबह जाके देखता है तो वो फिर से वो जूता अच्छे से सिला हुआ है, राइट। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखो ज़रा ध्यान से, फिर लिखा हुआ है यहाँ पे four pair of beautiful shoes were laying, laying क्या लिखा हुआ है, लेइंग, हम्म, क्या लिखा हुआ है देखो ध्यान से, फोर, यहाँ पे ध्यान से देखो, four pair of beautiful shoes were laying ready made on the table, right. यानी कि उसने देखा सुबह में कि चार बहुत ही सुंदर शूज़ पहले से बन के रखे हुए हैं, right. They were perfectly made with fine, very fine stitches and were sold very quickly in market. उसने फिर से वो उसको मार्केट लेके गया, फिर वो बहुत ही जल्दी वो क्या हो गया, सोल्ड हो गया, यानी कि बिक गया, राइट। अब इस स्टोरी में आगे देखते हैं आगे क्या होता है। एवरी डे, क्या बोल रहा है, एवरी डे, राइट। यहाँ पे लिखा हुआ है एवरी डे, क्या लिखा हुआ है, every day the shoemaker would get up and go into his shop, there he would. हर सुबह वो अपने शॉप में उठ के जाता था, right. There he would find his work already done for him. वो अब ऐसे क्या होने लगा कि वो जब भी शूज़ बेचता था, लेदर खरीद के लाता था, अगले सुबह जाता था, शूज़ बना बनाया मिलता था। इसी तरह से अब उसके जीवन में ये चलने लगा, राइट। अब आगे लिखा हुआ है the shoes were always very nicely made, और हमेशा शूज़ कैसे बने रहते थे, बहुत ही अच्छे तरीके से बने हुए रहते थे, राइट। अब यहाँ से the shoe maker became very famous, जो शू मेकर था, जूता बनाने वाला था, वो बहुत ही फेमस हो गया क्योंकि जूते इतने अच्छे होते थे। Soon everybody wanted to buy shoes from him, हर कोई उसी से शूज़ अब खरीदना चाहता था। His shoes were so very well made that even the queen of the country wore them. उसके शूज़ इतने अच्छे होते थे कि उस जो शू मेकर जिस भी कंट्री में, जो कंट्री में रहता था, वहाँ की जो रानी थी, इवन रानी तक उसके बनाए हुए यानी कि शूज़ को पहनती थी, राइट। जो बेचता था उस शूज़ को पहन, पहन, पहनी रानी, राइट। सी, आगे क्या होता है स्टोरी में, she was very pleased, she was very pleased, she was very pleased. यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो रानी थी, right, she was very, she was very pleased with the shoes, pleased with the shoes, right. She called, she called the shoemaker and gave him one, one hundred gold coin. तो रानी ने क्या किया, रानी जब शूज़ को पहनी तो बहुत ही अच्छा लगा उसको, तो उसने उस शू मेकर को बुलाई और उनको क्या किया, उन्होंने सौ गोल्ड के पीसेस दिए, गोल्ड के पीस दिए, है ना, हंड्रेड, है ना, हंड्रेड, वन हंड्रेड गोल्ड के पीस दिए, राइट। इसका मतलब the shoe maker remained poor. आपको क्या लगता है शू मेकर अभी भी क्या गरीब था?
अब आप अपना विचार बताइएगा कि क्या अब सौ गोल्ड का पीस मिल जाए छोटा छोटा बिस्किट के जैसा, यानी पहले का बिस्किट बहुत बड़ा बड़ा होता था, तो आ, तो क्या आपको क्या लगता है कि वो शू मेकर को पैसा नहीं मिला होगा, मतलब गरीब ही रह गया होगा, राइट? आप अपना सुझाव देना है, राइट। अब आगे हम लोग पढ़ते हैं, इसी में थोड़ा सा टॉपिक हम लोग आगे बढ़ाते हैं। लिखा हुआ है यहाँ पे, लिखा हुआ है the shoemaker grew very rich. Shoemaker बहुत ही ज़्यादा धनी हो गया। One day he he and his wife made up their right minds to find out who made the shoes. एक दिन उसकी पत्नी और वो दोनों मिलके सोचा कि क्यों नहीं पता करते हैं कि हम लोग का शूज़ कौन बना दे रहा है। हम लोग केवल लेदर लाते हैं, लेदर काट के रखते हैं, कल बनाऊंगा, लेकिन वो पहले से बन जाता है अगले सुबह जाने पे। तो उन्होंने माइंड लगा कि आखिर बना कौन रहा है। They said to each other, उन्होंने आपस में एक दूसरे से बात बातें करी। We must find out who makes the shoes. हमें बिल ये ज़रूर ये मतलब ढूंढ निकालना चाहिए कि कौन शूज़ बना दे रहा है रातों रात। So when night came they went into the shop. जब रात होगा तो हम लोग वहाँ पे जाएंगे, राइट, अपने दुकान पे। There they hide themselves behind the, वो लोग वहाँ दुकान में पहुँचे, अपने शॉप पे पहुँचे और अपने आप को एच I D, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, एच I D, मैं स्पेलिंग एक बार दिखा देता हूँ। ये देखो एच I D, hide मतलब क्या होता है, छुपाना, हाइड मतलब छुपाना। They hide, they there they hide themselves behind the curtains, behind the curtains, right. उन्होंने क्या किया, अपने आप को एक कर्टन्स के पास में अपने आप को छिपा लिया। कर्टन्स मतलब क्या होता है, कपड़े के पीछे। कर्टन्स मतलब C U R T A I N S, curtains मतलब कपड़े के पीछे। कपड़े के पीछे उन्होंने अपने आप को छुपा लिया ताकि देखने के लिए कि कौन सिलता है। From there they could watch the bench on which the leather for shoes was kept, right. उन्होंने अपने आप को छुपा लिया कहाँ, ताकि देख पाए कि जहाँ पे उन्होंने लेदर को काट के रखा था शूज़ बनने के लिए, है ना, और ये यही पता करने के लिए कि कौन आ, आ आता है रात में, है ना। What do you think they saw, आपको क्या लगता है वो क्या वे देख पाए उसको, राइट। तो अब यहाँ पे देखते हैं कि क्या होता है। लिखा हुआ है कि they waited for a long time, उन्होंने काफ़ी काफ़ी देर तक इंतज़ार किया, काफ़ी। नथिंग हैपेंड, कुछ भी नहीं हुआ। They got very tired, वो बहुत ही ज़्यादा थक गए थे। Of waiting for something to happen, happen मतलब होना। वो काफ़ी ज़्यादा थक गए कि कुछ तो हो, कभी ना कभी तो हो, बहुत देर से भी इंतज़ार कर रहे थे, राइट। जस्ट यानी कि तुरंत उसी समय, है ना, उसी समय। अब देखो इस स्टोरी में क्या होता है, जस्ट उसी समय क्या होता है, उसी समय देन द क्लॉक, क्या लिखा हुआ है, उसी समय क्या लिखा हुआ है, then the clock struck twelve, बिल्कुल रात के बारह बजे, है ना। When what do you think happen next, आपको आपको क्या लगता है क्या हुआ होगा, राइट। ये बार बार हम लोगों से पूछा जा रहा है, जैसे ही बारह बजा वैसे ही कुछ तो हुआ वहाँ पे। तो what do you what do you think happen there, आपको क्या लगता है क्या हुआ होगा। Two little elves jumps into the shop from the window, यानी कि खिड़की से दो, यानी कि सॉरी विंडो से, यानी विंडो से दो छोटे छोटे बौने, है ना, उस दुकान में जंप किए। The elves wore pointed caps and wore only rags, यानी विंडो से, दरवाजे से दो छोटे छोटे बौने आए रात के बारह बजे। The elves wore pointed cap, pointed cap मतलब क्या होता है, मैं यहाँ पे देखो ये दोनों के दोनों कैप पहने हुए हैं। देखो ये पॉइंटेड मतलब क्या होता है, ये देखो ऐसे चोंच टाइप का निकला हुआ कैप, ये देखो, है ना, इसका भी देखो ये पॉइंटेड कैप है, ये जो कैप पहना है ऐसे, है ना, उसके ऐसे पॉइंट लगा हो, जो चोंच टाइप का रहता है, राइट। यहाँ पे देखो caps and wore only rags, rags that means होता है कि फटे फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे, राइट। उन्होंने देखा कि जो एंट्री किए तो वो लोग देख रहे थे छुप के कि कौन आता जाता है, तो देखे कि फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं, दो छोटे छोटे बौने हैं। They were dancing and skipping up to the table, वे लोग डांस कर रहे थे और उछल कूद रहे थे टेबल के ऊपर। With a hop and a skip they jump on the table, यानी कि उछलना कूदना उछलना कूदना खूब कर रहे थे, ऐसे डांस ही कर रहे थे। This elves sat cross leg and look up the leather left they by the shoemaker, है ना। उन्होंने अब उसके बाद थोड़ी देर ये डांस किए, उसके बाद ये क्या किए, ये जो एल्व्स थे अपने पैरों को मोड़ा, राइट, अपने पैरों को क्या किया, क्रॉस लेग, क्रॉस लेग दे, देखे होगे कभी जूता बनाने वाले को, या फिर ऐसे क्रॉस लेग करके बैठने, यानी कि ऐसे दोनों पैर को इस तरह से करके बैठे, है ना। उसके बाद जो वो लेदर रखा रखा हुआ था, छूटा हुआ काट के रखा हुआ था, उसकी तरफ वो देखें, है ना। अब आगे दे बिगेन टू वर्क, उसके बाद वो जो लेदर काट के रखा हुआ था उसके ऊपर वो काम करने लगे। Their, their needles flew in, in and out, है ना। उन्होंने देखा कि निडल मतलब क्या होता है, ये जो लिखा हुआ है N double E D L S, needles मतलब होता है सुई, है ना। डॉक्टर के पास क्या होता है, निडल होता है ना। डॉक्टर क्या बोलता है कि निडल लगा दूंगा, है ना, तो वही है needles flew in the, uh, flew in and out, है ना। इन एंड आउट मतलब क्या, इन एंड आउट यानी कि अंदर बाहर, है ना। जब वो लेदर को हम लोग सिलते हैं तो क्या होता है, जब हम लोग लेदर को सिलते हैं तो क्या होता है, अ, अंदर बाहर होके तो ही सिलता है, राइट। तो यहाँ पे लिखा हुआ है their needles flew in and out, है ना, सिलने लगा। In and out of the leather, है ना, their little hammer went rap at rap a tap rap a tap on, on the leather, on the leather. क्या हुआ वहाँ पे लिखा हुआ है कि there little hammer यानी कि छोटे छोटे जो उनके हैमर थे, हैमर मतलब हथौड़ा होता है, जो हथौड़ी होती है, है ना, उससे वो क्या होता है रैप एंड टैप यानी कि टक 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 उसको ठोक के अच्छे से बनाना और स्टिचिंग करना, है ना, राइट। वो सब चीज़ यहाँ पे बता रहे हैं, राइट। अब आगे देखते हैं, the elves work very fast, जो एल्व्स थे वो बहुत ही जल्दी जल्दी काम कर रहे थे। Almost in on, in on time the work was complete. In on time, सबसे पहले हमें यहाँ देखना है कि इन ऑन टाइम का मतलब क्या होता है। इन ऑन टाइम, है ना, यहाँ देखो बेटा लिखा हुआ है इन ऑन टाइम, राइट। यहाँ पे ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, in on time, right. In on time मतलब क्या होता है कि बिल्कुल समय पे, है ना, जैसे एग्जैक्ट टाइम होगा उन लोगों का कि इतने टाइम में कंप्लीट करना है, कंप्लीटेड, है ना। Then, then he saw, then the two elves, then the two elves started dancing. फिर जैसे ही शूज सिल गया उसके बाद वो लोग डांस किए। They jumped up and down, up and down, उसके बाद ऊपर नीचे ऊपर नीचे उछले कूदे, है ना। They raced in and out and round the shoes, उसके बाद वो चारों तरफ शूज़ के चारों तरफ घूमे। Before the shoemaker and his wife had time to think they were gone, they were gone, gone, है ना। जब तक कि ये सब चीज़ होते हुए देख रहे थे, है ना, जो शू मेकर था और उसकी पत्नी थी, ये सब चीज़ देख रहे थे, वो लोग आए हैं डांस सब चीज़ बना दिए काफ़ी। तो वही बोल रहा है कि before the shoemaker and his wife had time to think, जब तक कि वो कुछ शू मेकर और उसकी मिसेज कुछ करते या सोचते, दे वेयर गॉन, वे लोग वहाँ से अब चले गए, क्योंकि देखते देखते में ही इन लोग को पता नहीं चल पाया कि कैसे बात करें क्या करें, है ना, तब तक ये लोग वहाँ से चले गए थे, राइट। अब आगे देखते हैं हम लोग।
आगे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? Next morning the husband and wife made up their minds to do something for. अगली सुबह हस्बैंड ऑफ वाइफ यानी कि शू मेकर और उसकी पत्नी ने दिमाग लगाया कि हम लोग को कुछ करना चाहिए उन दोनों एल्व्स के लिए, द लिटिल एल्व्स, है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? The little elves. देखो ध्यान से क्या लिखा हुआ है, द लिटिल एल्व्स, है ना, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है द लिटिल एल्व्स, लिखा हुआ है द शू मेकर, राइट, लिखा हुआ है द शू मेकर, क्या लिखा हुआ है? The the shoemaker said to his wife, the shoemaker said to his wife what can we do for the nice little elves. हम लोग को क्या करना चाहिए, हम लोग को क्या करना चाहिए इन दो छोटे एल्व्स के लिए, राइट। तो यहाँ पे जवाब है his wife said, उसकी वाइफ पूछती है शू मेकर की अपने हस्बैंड से, तो the elves did not have good cloth. तो जवाब आता है कि उसके, उनके पास अच्छे कपड़े नहीं हैं। दे वर ओनली रैग्स, वो फटे हुए कपड़े पहने थे। I shall make them little coats and trouser to wear, मैं उन लोगों के लिए अच्छे कोट और ट्राउज़र सिलूँगी पहनने के लिए, उनके पहनने के लिए। They will be very nice said the shoemaker. Shoemaker ने कहा कि ये बहुत ही अच्छा आइडिया है, ये बहुत ही अच्छा रहेगा उन लोगों के लिए। I will make tiny shoes for good elves. और शू मेकर ने बोला कि मैं उन दोनों के लिए छोटे-छोटे जूते बनाऊंगा। Their little feet were bare, ताकि उनके छोटे-छोटे पैरों में वो पहने। So so the shoemaker and his wife worked and worked. तो अब शू मेकर और उसकी वाइफ इस पे काम करने लगे, है ना। When the cloths and when the when the cloth and shoes were ready, right, when the cloth and shoes were ready, right, जब शूज़ और कपड़े दोनों रेडी हो गए, they were put on the table, वे अपने दुकान में टेबल पे उसको क्या किए, उसको रख दिए, राइट। यहाँ पे लिखा हुआ है the shoemaker and his wife again hide behind the curtain. लिखा हुआ है शू मेकर और उसकी पत्नी फिर से क्या हो गए, छुप गए। हाइड मतलब बताया था मैं कि छुप गए, बिहाइंड मतलब पीछे, कर्टन, कर्टन मतलब कर्टन्स मतलब कपड़ों के पीछे, राइट। दे वेटेड साइलेंटली, बहुत ही शांतिपूर्वक, है ना, वो उसका क्या इंतज़ार किए। Once again when the clock struck twelve the elves jump into the shop from the window, यानी कि दरवाजे से फिर से वो क्या किए, जंप किए, है ना, जैसे ही बारह बजा। The they dance and jump on the table to do their work.
There they saw little coat, वहाँ पे वो लोग डांस शुरू किए अपना, है ना। उन्होंने देखा, क्या देखा कि छोटे कोट रखे हुए हैं, ट्राउज़र रखे हुए हैं, राइट राइट, यहाँ पे देखना, आ, है ना, trousers and neat neat little shoes, neat little shoes left for them by the shoe maker and his wife, shoe maker and his wife, जो कि उसकी पत्नी ने, शू मेकर और उसकी पत्नी ने रखे थे शूज़ को भी, है ना, और कपड़े को भी, right. The elves were very happy, जो एल्व्स थे वो इसको देख के, उसको पहन के काफ़ी खुश हुए। They clapped and laugh with joy, वे तालियां भी बजाए और उसके बाद लाफ किया, उन्होंने हंसा भी और इस चीज़ को एंजॉय भी किया। What do you think the elves did next, आपको क्या लगता है नहीं, आ, आपको क्या लगता है एल्व्स आगे क्या किया होगा, है ना, अगले दिन। They put on their little clothes and skip and dancing were out of the window. उन्होंने क्या किया कि उस क्लॉथ को और जूते को पुट किया, यानी कि पहना और उसके बाद पहनने के बाद वो डांस किए, स्किपिंग किए, डांस किए और उसके बाद फिर वहाँ से वो चले गए, राइट। अब नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है देखो यहाँ पे आ, लिखा हुआ है क्या, the little elves never come back again. वो जो दो छोटे एल्व्स थे, बौने थे, वो दोबारा कभी लौट के नहीं आए। But the shoe maker and his wife always had good luck, लेकिन जो शू मेकर और उसकी पत्नी थी, मतलब वो वे उन दोनों के लिए ये इनका क्या था, गुड लक था, राइट, बहुत ही अच्छा था, अच्छा भाग्य था। They grew richer and richer and lived happily ever after. उसके बाद ये लोग हमेशा के लिए रिचर एंड रिचर, यानी कि और धनी और धनी हमेशा के लिए बनते चले गए। तो बेटा मैं आप लोगों से बस यही कहूँगा कि इस स्टोरी में बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें थी। कुछ वर्ड मीनिंग है, इस वर्ड मीनिंग को आप लोग को कॉपी के अंदर में नोट डाउन करना है, राइट। और इसके जो ये एक्सरसाइज पोर्शन है इसको काफ़ी अच्छे से डिस्कस करना है हम लोग को, राइट। तो इसके एक्सरसाइज को हम लोग बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी मैं केवल इसके जो वर्ड मीनिंग है उसको हम लोग डिस्कस डिस्कस कर लेते हैं कि किसका मतलब क्या होता है। जैसे टू स्क्रब, क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे ध्यान से देखो आप, लिखा हुआ है टू स्क्रब। स्क्रब मतलब to rub hard for cleaning. कल ही हम लोग पढ़े थे स्क्रब मतलब क्या होता है कि रब करना, रब मतलब एक, एक हाथ के ऊपर में एक हाथ को रख के घिसना या फिर कार को किसी कपड़े से साफ़ करना घिस घिस के, राइट। जैसे साइकिल हम लोग साफ़ करते हैं घिस घिस के, या फिर कोई भी चीज़ घिस घिस के, रब हार्ड फॉर क्लीनिंग यानी कि ज़ोर ज़ोर से घिस के साफ़ करना, स्क्रब मतलब वही होता है ना। एल्ब्स, एल्ब्स मतलब क्या होता है, जैसे मैं बताया भी था ए एल एफ है ना, इल्फ, ये ई एल एफ मतलब क्या होता है? एक बौना आदमी, लेकिन इल्फ्स है ये क्या है? A little, a little fairy, a little fairy like creature with pointed ears, है ना, जो एक परी, परी की तरह थे ये लोग, फेरी की तरह, है ना। अब अगला जो है, अगला हम लोग देखेंगे क्या लिखा हुआ है, परफेक्ट लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? परफेक्ट, विदाउट फॉल्ट और डिफेक्ट, बिना, बिना परफेक्ट मतलब बिना किसी गलती के, राइट, उसको हम लोग परफेक्ट बोलेंगे। सरप्राइज, सरप्राइज किसको बोलेंगे? वंडर को, है ना, जो देख के हम लोग दंग रह जाएं, चौंक जाएं, उसी को सरप्राइज और दूसरे शब्द में वंडर बोलेंगे। टू फिनिश, फिनिश मतलब क्या होता है? टू फिनिश यानी कि उसी को हम लोग क्या बोल सकते हैं कि कंप्लीट हो गया। जैसे हम लोग बोलते हैं फिनिश हो गया या फिर बोलते हैं कंप्लीट हो गया, तो वही है फिनिश, that means कि कंप्लीट। एक्सीलेंट, एक्सीलेंट मतलब क्या? Of over high quality. Excellent किसको बोले? जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट लाता है, वो मतलब एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा, उसको एक्सीलेंट बोलते हैं, राइट। तो वही चीज़ यहाँ पे दिया हुआ। आगे लिखा हुआ है कर्टन, क्या लिखा हुआ है? कर्टन। तो ये क्या लिखा हुआ है? ए पीस ऑफ, क्या लिखा हुआ है? ए पीस ऑफ क्लॉथ्स, क्या लिखा हुआ है? ए पीस ऑफ क्लॉथ, यहाँ a piece of cloth hang up a door और विंडो, है ना, एक ऐसा कपड़ा जो दरवाजे पे या फिर डोर पे लटका हुआ रहता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कर्टन्स बोलते हैं, राइट। अब आगे जो लिखा हुआ है रैग, रैग्स मतलब क्या होता है? ओल्ड एंड टॉर्न क्लॉथ, यानी कि फटे और पुराने कपड़े, राइट, बताया था। इनस्टीड मतलब क्या होता है? In place of something. Instead मतलब वैसी जगह, इनस्टीड मतलब इन प्लेस ऑफ, इनस्टीड मतलब जैसे कि चाबी की जगह पे मैं कुछ और चीज़ रख देता हूँ, ये जैसे लेदर की जगह क्या हो जाता था, उसका जूता बन के तैयार रहता था, है ना। उसी तरह इनस्टीड मतलब इन प्लेस ऑफ समथिंग, वैसी जगह पे कुछ और, right. Cross legged, cross legged मतलब क्या कि पैर को ऐसे फोल्ड करके बैठना, दोनों पैर को। Sitting with one leg place across the other, एक दूसरे को ऐसे फोल्ड करके बैठना। Bare, B A R E, bare मतलब विदाउट क्लॉथ्स और कवरिंग, विदाउट क्लॉथ्स एंड और कवरिंग, बिना, अ, बिना कपड़े के, विदाउट क्लॉथ्स, है ना, बिना कपड़े के, बेयर मतलब बिना कपड़े के, है ना, और कवरिंग। तो ये था, ये, ये था बेटा आज के लिए, राइट। और कल हम लोग डिस्कस करेंगे, और मैं आशा करता हूँ कि आप सब लोग ये जो टिक द करेक्ट आंसर है, है ना, रीडिंग कंप्रीहेंशन स्किल का, राइट, रीडिंग कंप्रीहेंशन स्किल का जो टिक द करेक्ट आंसर है, मुझे आशा है कि आप सब लोग इस स्टोरी को देख के बना, बना लेंगे। तो आशा करता हूँ ये सब कॉपी में आप लोग लिख लिख के बना ला, वन टू थ्री फोर फाइव। हालांकि कल हम लोग इस पर डिस्कस करने वाले हैं, राइट। बी में भी बहुत ही अच्छा है, ये ट्रू और फॉल्स पूछ रहा है, आप पढ़ते जाओगे आपको सब चीज़ पता चलेगा। वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांचों ट्रू फॉल्स में जवाब देना है, राइट। अगला जो क्वेश्चन आंसर है, क्वेश्चन आंसर को मैं आपको डिस्कस करूँगा इस चीज़ को कि क्या क्वेश्चन आंसर क्या कह रहा है, नहीं कह रहा है, राइट। तो इस क्वेश्चन आंसर को मैं व्हाट्सअप करूँगा आप सब लोग को और एक लिंक भेजूँगा आप आपके लिए, राइट। तो यहाँ पे question number one two three four five six, right. तो चलिए आज के लिए इतना ही, राइट। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि फिल इन the blanks है, right. Fill in the one two three four five, इसको ढूंढ ढूंढ के आप लोग फिल कर लीजिए, राइट। ये इतने इतने वर्ड्स दिए हैं, इसी में से सब इसमें आप आएंगे, राइट। अब आगे जो दिया हुआ है नेक्स्ट, अगले अगले क्लास, अगले कल के दिन हम लोग इसको, इसके क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। फिर अगला चैप्टर पढ़ेंगे हम लोग मेजर फॉर मेज़र, है ना। चलिए ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ कि बहुत ही अच्छा लगा होगा आज का ये ऑनलाइन क्लासेस, और बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, राइट। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए। Thank you.